श्री प्रभुपाद जी ने इतना ब्यूटीफुल एंगल दिया है इस पूरे श्लोक को। अदरवाइज बहुत ही सिंपल सा प्रसंग है। वैसे तो कई लोग इस प्रसंग को वैसे बता भी देते हैं कि इस प्रकार ब्रह्मा जी हैं और भगवान की जो महाविष्णु, जो गर्भोदकशायी विष्णु हैं, उनके नाभि से कमल है और आ, कमल जो निकला हुआ है, फिर कमल जो खिला हुआ है उसमें ब्रह्मा जी बैठे हुए हैं और उस प्रकार उन्होंने साधना तपस्या की और उनको सृष्टि करने की शक्ति प्राप्त हुई। सिंपल। लेकिन श्री प्रभुपाद जी इसके अंदर बहुत ही स्पेशल एंगल लेकर के आ रहे हैं कि वहाँ बहुत प्रचंड हवा चलने लगी तो उसमें क्या हुआ, जो जल था वो उसमें उथल पुथल होनी शुरू हो गई और जो कमल है वो भी हिल रहा है जिसमें ब्रह्मा जी बैठे हुए हैं। ओके, ऐसा हो गया, काफ़ी दुख की बात है, ऐसा हो गया। लेकिन श्री प्रभुपाद जी इसमें एंगल लेकर के आ रहे हैं माया शक्ति का। ये कभी कभी हम जो कार्य करना चाह रहे हैं उसे माया शक्ति जब बाधाएं डालती हैं तो हम लोग हिल जाते हैं। और हम लोग हिलते कब हैं? जब हमारी अपनी कंफर्टेबल सिचुएशन जब थोड़ी हिलती है तो बहुत घबराहट हो जाती है। इस प्रकार से अगर कोई भक्ति भी करने का प्रयास करता है, अगर उसकी प्रेजेंट सिचुएशन बहुत हिल रही हो अगर, तो भक्ति से दूर जाने का लोग प्लान बना लेते हैं। मान लो घर की स्थिति बड़ी ख़राब हो जाए, घर में बहुत आलोचना हो जाए, बड़ी निंदा हो जाए और हमारी कंफर्टेबल सिचुएशन अनकंफर्टेबल हो जाए, तो इवन भक्ति से लोगों का मन हट भी जाता है। तो माया जो है किस प्रकार से किसी को बिविल्डर कर सकती है, तो प्रभुपाद जी एक अलग एंगल लेकर के आ रहे हैं यहाँ पर कि किस प्रकार से माया शक्ति और भक्ति बीच में, क्योंकि यहाँ पर ये भक्त हैं, ब्रह्मा जी भगवान के भक्त हैं, तो इसीलिए ऐसी परिस्थिति में व्यक्ति हिल सकता है, बिल्कुल हिल सकता है। जैसे श्रील प्रभुपाद जी बता रहे हैं यहाँ पर, there is a war between Maya and the devotee, दोनों के बीच में वॉर है। और प्रभुपाद जी बताया भी करते हैं, this Hare Krishna movement is declaration of war against Maya. ये जो हरे कृष्णा आंदोलन है वास्तव में ये माया के विरुद्ध युद्ध की घोषणा है। ये बहुत बड़ी बात है असल में, ये बात बोल नहीं सकता कोई, माया के विरुद्ध युद्ध की घोषणा। आज तक जिसने भी युद्ध की घोषणा की है और माया ने उसकी ये ऐसी तैसी मारी, my God, जिसने भी बोला ना, इसलिए दुनिया में ज़्यादातर लोग बोलते नहीं है इस बारे में, कहता है माया के बारे में बोलो ही नहीं भाई, कोई नहीं बोलता। कर्मी लोग तो देखो बाहर कोई बात ही नहीं कर रहे, जितने मोटिवेशनल स्पीकरों की बारात लगी हुई है आज, इनमें से कोई एक बार माया शब्द बोल भी दे नहीं, कहता जी हम भी हैं माया में ही, अपने अनुयायियों को भी वहीं पे लेके जाएंगे, इसीलिए वो बस वर्ड जगलरी में इनको घुमाना है, बस इनको वर्ड जगलरी में घुमा देंगे, थोड़ा अंग्रेजी वाली वर्ड जगलरी, थोड़ा हिंदी वाली वर्ड जगलरी, और उनको बोलते हैं अगर आप करना चाहें संभव है, आसान है, बहुत आसान है, बहुत आसान है, दुनिया फंसी पड़ी है, आसान है। <laughs> तो इस प्रकार से मोटिवेशनल स्पीकर में भी कोई माया की चर्चा नहीं करता, कोई मोटिवेशनल को, कोई चर्चा नहीं करता, that's it. और जो सुनने वाले वही मोटिवेट होकर वो भी माया में और पड़े रहते हैं और उत्साहपूर्वक। बेसिकली उनको मोटिवेट करते हैं कि माया में और तल्लीनता के साथ और उत्साह के साथ कैसे और घुसा जाए और बाद में और गहरे दुखों का अनुभव किया जाए। तो इसलिए मोटिवेशनल स्पीकर की भी आवश्यकता है ताकि संसार में हमारे रहने की परमानेंट व्यवस्था हो सके। अगर आपको बोरियत फील हो रही है यहाँ पर कि यार बहुत बेकार जगह है संसार, तो नहीं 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 ऐसा नहीं है। अगर आप देखें आसपास, ये दुनिया बड़ी रंगीली, ये दुनिया बड़ी सजीली, ऐसा नहीं है, बहुत बहुत अच्छी जगह है। I am enjoying my life, you also enjoying, you can also enjoy. It is just आपको परसेप्शन बदलनी है इस दुनिया को लेकर के, और दुनिया आपको कलरफुल दिखेगी। यस, आइए आपको अब मूवी दिखाते हैं आपको। देखो ये देखो, हीरो है, हीरोइन है, देखो दूसरे बर्फ फेंक रहे हैं ना, है ना, देखो इन्होंने स्वेटर भी नहीं बना हुआ है, इनको निमोनिया भी नहीं हुआ इनको, देखो देखो हुआ ना, इस, ऐसे आप, आपके साथ भी हो सकता है ऐसा। ये देखो, ये देखो मूवी देखो कितना बढ़िया है, देखो देखो ए, एक सॉन्ग का एक पैराग्राफ अर्जेंटीना के मैदानों में, और एक पैराग्राफ वो ऑस्ट्रेलिया में, ए, एक पैराग्राफ जो है रशिया में, एक, एक, एक पैराग्राफ पंजाब के खेतों में। देखो चार पैराग्राफ पूरे हो गए, वर्ल्ड टूर भी हो गया। ऐसे आपको भी हो सकता है। तो इस तरह से मूवीज़ हैं या फिर टीवी सीरियल्स हैं, मोटिवेशनल स्पीकर्स हैं, ये कन्विंस करते हैं हमें कि देखो ये दुनिया से बढ़िया है। इसलिए कोई चर्चा नहीं करता माया के बारे में, कोई चर्चा नहीं करता। और माया परीक्षा लेगी तो किसकी लेगी? भक्त की लेगी, क्योंकि भक्ति करने से हम माया के दुर्ग से बाहर निकल सकते हैं। इसलिए माया परीक्षा लेगी तो किसकी लेगी? भक्त की। इसलिए कहीं को डाउट होता है, कहते हैं पहले तो इतना नहीं आया करती थी समस्याएं, इतनी परीक्षाएं नहीं हो, जब से भक्ति में आए हैं ये सब परीक्षाएं हमारी शुरू हो गई हैं। इसीलिए क्योंकि सर अब आप माया के दुर्ग से निकलने का प्रयास कर रहे हैं, इसीलिए ये मायावादी, छायावादी, कायावादी, उग्रवादी, निराकारवादी, इनकी भी कोई परीक्षा नहीं है। यार तुम भी निराकार के चक्कर में रहो बेटा, ये दूसरा झांसा है मेरा कि भगवान के सुंदर रूप के और आकर्षित नहीं होने दूंगी तुम्हें, मैं तुमको बताऊंगी ये निराकार ये सब कुछ है, <laughs> ये भी मेरी माया ही है बेटा। तो इसलिए मायावादियों की भी कोई परीक्षा नहीं, वो भी अपने मठों में पड़े हुए हैं, कहता है तो ये खुद ही माया अपने आप ही, तुम्हारा मठ ही तुम्हारी माया है, पड़े रहो बेटा यहीं पर ही। इसलिए उनकी भी परीक्षा नहीं होनी है। किसकी परीक्षा होगी जी? ये तंत्र मंत्र वाले जो पढ़ रहे हैं यहाँ पर, क्या हो ये जय काली कलकत्ते वाली, तुम तेरा वचन है जाए खाली, जाओ मस्जिद के पीछे मिले, सब प्रकार की समस्याओं का उपाय हमारे पास है, सौतन सता रही है, बिजनेस में दिक्कत जा रही है, हमसे आके मिले, गारंटीड इलाज, हमसे आज तक कोई निराश नहीं लौटा और हमारी कोई ब्रांच नहीं है। बहुत बहुत बढ़िया जी। कह रहा बेटा तुम भी वहीं पड़े रहो, तुम्हारी भी कोई परीक्षा नहीं लूँगी मैं, क्योंकि ये ही तुम्हारी यही माया है मेरी, ये जो तुम घुसे हुए यहाँ पर यही तुम्हारी माया है, ये मेरी माया। तो that ways माया उनकी परीक्षा में ही नहीं थी। इस प्रकार से जगत में देखें ना, माया परीक्षा किसकी लेगी? माया भक्तों की परीक्षा लेगी, क्योंकि भक्ति से ही हम माया के दुर्ग से बाहर जा सकते हैं। हाँ, इसलिए अगर टेस्ट होगा तो किसका होगा? डिवोटीज का होगा, भगवान के भक्तों का टेस्ट होगा।
तो इससे भक्तों को घबराना नहीं चाहिए, घबराना नहीं चाहिए कि भाई हम यहाँ पर आ गए एकदम से ऐसा क्यों हो गया। नहीं सर, आपने रास्ता सही चुन लिया ना, अब दिक्कतें शुरू होंगी फ्रॉम माया साइड। ऐसा तो प्रभुपाद जी बड़ी सुंदर बात यहाँ बता रहे हैं कि coming to bhakti means declaring war against Maya. माया के विरुद्ध युद्ध विराम छेड़ देना, ये बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात है ये। तो वॉर जब होती है तो वॉर के अंदर क्या होता है, वॉर जब होती है तो कुछ सैनिक घायल भी होते हैं, कुछ सैनिक मर भी जाते हैं, और कुछ सैनिक होते हैं जो जिंदा वापस भी आ जाते हैं। ऐसा होता है जब वॉर है भाई इसमें तो। तो इसमें जो कमज़ोर होते हैं, जिन्हें भक्ति का सत्व बड़ा कमज़ोर है, ऐसे लोग काफ़ी ज़ख्मी भी हो जाते हैं, कुछ मर भी जाते हैं, अपराध कर लेते हैं तो मर भी जाते हैं, और कुछ बड़े शक्तिशाली होते हैं तो वापस भी आ जाते हैं। ऐसा होता है। लेकिन वॉर में बहुत सारी चीज़ें होती हैं, जब युद्ध होता है तो उसमें बहुत सारी चीज़ें होती हैं। अच्छा, वॉर में क्या क्या होता है? वॉर में हमारे पास क्या होना चाहिए? वेपन होने चाहिए। वेपन होना बड़ा ज़रूरी है, हथियार होने चाहिए। तो बोला हमारा हथियार क्या है? किस हथियार से भक्त माया से लड़ता है? The sword of Tipu Sultan? No, वो काम नहीं करती यहां पर। सरेंडर, सरेंडर की तलवार से भक्त लड़ पाता है, समर्पण की तलवार से। जो समर्पित नहीं होता, समर्पण नहीं करता, भले उसमें कितना टैलेंट हो, कितना नॉलेज हो, कितना करिश्मेटिक हो, यूट्यूब पे पॉपुलर हो, लेकिन माया के आगे घुटने टेक देगा वो, क्योंकि समर्पण नहीं है उसके अंदर, समर्पण नहीं है। तो समर्पण की तलवार जितनी मजबूत होगी उतना माया के साथ युद्ध लंबा चल पाएगा और विजयी हो पाएगा। अदरवाइज तलवार ही प्लास्टिक की बनी हुई है अगर, वो तो वैसे ही चित्थर पित्थर हो जाएगी वो, that's it. तो इसलिए जो नकली सरेंडर होता है, नकली सरेंडर का मतलब होता है असल में हम सरेंडर्ड हैं अपने साइकोफिजिकल नेचर को, असल में हम सरेंडर्ड हैं अपने खुद के प्लान्स को, हम सरेंडर्ड हैं खुद के मन को। तो जब तक मन के अनुसार चीज़ें चली भक्ति चली, और तब मन के अनुसार नहीं चली तो भक्ति छूट गई। तो बेसिकली प्लास्टिक की तलवार थी, तलवार थी वो, प्लास्टिक की तलवार, कागज़ की तलवार क्या चलने वाली थी। लेकिन स्टेनलेस स्टील की तलवार हो और धारदार तलवार हो, इसका मतलब है surrender should also be like that. कई बार लोग पूछते हैं ये सरेंडर का मतलब होता क्या है वैसे? सरेंडर का मतलब होता है अनुकूल से संकल्प, प्रतिकूल से वर्जनम। भक्ति के लिए जो अनुकूल है उसको अपनाना और जो प्रतिकूल है उसको त्यागना। भले ही जो अनुकूल है मुझे पसंद नहीं है, लेकिन फिर भी अपनाना। जैसे सुबह जल्दी उठना पसंद है, अरे नहीं रे, सर्दी के दिनों में तो बिल्कुल नहीं, आराम से उठेंगे, रजाइयों में पड़े रहेंगे, नहीं सुबह उठना पसंद नहीं है, लेकिन भक्ति के लिए अनुकूल है, हाँ अनुकूल है, ओह अपनाएंगे जी, करेंगे। अच्छा प्रतिकूल है उसको त्यागना। क्या पसंद है? कहते हैं मेरी गर्लफ्रेंड मुझे बहुत पसंद है, ओह लेकिन ये भक्ति के लिए प्रतिकूल है, या मेरा बॉयफ्रेंड है मुझे, लेकिन भक्ति के लिए प्रतिकूल है, या तो शादी कर लेंगे, कहते नहीं हमको तो ये मटर गश्ती करनी पसंद है, ना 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 ये प्रतिकूल है, छोड़ दो, छोड़ दिया जी, छोड़ दिया जी।
तो भक्ति के लिए अनुकूल चीज़ों को अपनाना भले मुझे पसंद ना हो, और भक्ति की प्रतिकूल चीज़ों को छोड़ देना भले मुझे बहुत पसंद हो। That is actually surrender. तो सरेंडर की तलवार से हम लड़ पाते हैं माया से। अच्छा, और किसकी आवश्यकता पड़ती है? प्रिपरेशन। अगर कोई व्यक्ति प्रिपेयर नहीं करता तो युद्ध में वो अच्छे से लड़ नहीं पाएगा। तो हमें हमेशा प्रिपेयर करके रखना चाहिए अपने आप को। अच्छा, माया के विरुद्ध ये जो लड़ना है, इसमें भला ये ट्रेनिंग, ये प्रिपरेशन, ये क्या है भला? ये है श्रवण और कीर्तन। श्रवण कीर्तन की विधि में जो रेगुलरली लगे रहते हैं, ऐसे भक्त जो होते हैं उनकी प्रिपरेशन होती रहती है हमेशा। कब परीक्षा होगी कुछ नहीं पता, लेकिन अभी आज जो हम बैठ करके श्रवण कीर्तन कर रहे हैं, यहाँ श्रवण कर रहे हैं, हरि कथा सुन रहे हैं हम लोग, ये श्रवण की जो विधि है ये हमको तैयार करती है against this attack of Maya. माया का अटैक कब होगा, कैसे होगा, कहाँ होगा, कुछ नहीं पता, कुछ नहीं पता। लेकिन अभी जब अटैक नहीं हुआ हुआ तब हम कितनी तैयारी कर रहे हैं, उससे डिसाइड होता है कि जब अटैक होगा तो हम कैसे बिहेव करेंगे, हम कैसे रिएक्ट करेंगे, ये तब डिसाइड होगा। सो that phase जो ट्रेनिंग है वो है नियमित रूप से भगवान के बारे में श्रवण करना, यह है ट्रेनिंग। अच्छा, और किसकी आवश्यकता पड़ती है? भाई मसल्स होने चाहिए। यस, तलवार तो उठा ली भाई, तलवार तो है, अब आपका पास राणा प्रताप सिंह वाली तलवार है, आ, या पृथ्वीराज चौहान की तलवार है, इक्यासी किलो की, अस्सी किलोग्राम, इक्यासी किलोग्राम की उनकी तलवार थी। अब किसके मसल्स ही ना हो <clears throat> तो इन तलवार उठाने के बाद ये मसल्स का तो मसल जाएंगे ये लोग तो, और मसला ये होगा कि इसके मसल ही मसल गए तो भाई तो तलवार कैसे उठाएगा? तलवार तो उठा ली, अब इसको कौन उठाएगा? तो तलवार उठाने के लिए डोले शोले भी होने चाहिए, ताकत भी होनी चाहिए। कहते हैं, अच्छा जी, ये वाला ताकत कहाँ से आती है? ये ताकत आती है उत्साहपूर्वक हरे कृष्ण महामंत्र का जप करने से। आप तो कितने भक्तों का अनुभव है कि जिस दिन आपने बड़े उत्साहपूर्वक जप किया वो पूरा दिन जोश में निकला, लग रहा था कि आज तो कहीं भेज दो झंडे गाड़ आएंगे हम तो आज। और जिस दिन रगड़ा मार जप किया, मोबाइल फ़ोन चेक करते हुए जप किया, कितनी कितनी राव राव कितनी कितनी हाय, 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 ऐसे करके जप किया, मरगिल्ला जप, पूरा दिन मरगिल्ला हो गया हमारा। तो इसीलिए अगर हमें चाहिए हमारे डोले अच्छे बने भाई, ठीक है, डोले अच्छे बनाने के लिए उत्साहपूर्वक जप करना चाहिए। और आप देखेंगे ना, ये जो मसल्स लोग बनाने के लिए कहाँ जाते हैं? जिम जाते हैं, राइट। जिम जाना लोग शुरू तो कर लेते हैं लेकिन कंटिन्यू नहीं कर पाते। शुरू शुरू में जब दर्द होती है ना, आए आए, जिम जाना छोड़ देते हैं, कहते हैं अरे बस वो शुरू शुरू का जोश था, अब ये जोश ठंडा हो गया हमारा। ऐसा होता है, ऐसा होता है। जो लोग जिम जाने की शुरुआत की ना, जाएंगे हम भी बॉडी बनाएंगे, तो थोड़ा जब दर्द वर्द होता है, आए आए, छोड़ देते, जिम जाना छोड़ देते हैं वो लोग। ऐसा होता है।
लेकिन शुरू किया था, लेकिन शुरू तो क्या था, तो जिम जाना शुरू करना और जिम जाना छोड़ देना ये दोनों आसान है, लेकिन जिम जाना कंटिन्यू करते रहना, मैं रिकमेंड नहीं करता आप लोग जिम जाया करो, मैं जस्ट गिविंग एग्जाम्पल, ठीक है, लेकिन कंटिन्यू करना उस वो बड़ा ज़रूरी है। तो हरिनाम जब शुरू करना आसान है, जप करना छोड़ देना आसान है, लेकिन जप करते रहना ये कठिन बात है जी। भाई श्री श्री रुक्मिणी द्वारकाधीश की जय। ये हमारे जिम इंस्ट्रक्टर हैं हमारे श्री श्री रुक्मिणी द्वारकाधीश, श्री जगन्नाथ बलदेव सुभद्रा मैया प्रभु दर्शन की जय, गिरिराज गोवर्धन जी महाराज की जय, श्री गौर निताई की जय, श्री प्रभुपाद की जय। सो that is उत्साहपूर्वक जप करना, इससे हमको ताकत मिलती है। कि ताकत मिलती है तब भी हम लोग अपने सरेंडर की तलवार को लेकर के आगे बढ़ पाते हैं। सरेंडर करने की इंस्पिरेशन भी हमको हरिनाम जप से मिलती है। सो that phase muscle बनाना है वो है नियमित रूप से उत्साहपूर्वक भगवान के नाम का जप करना। That's very important, specially morning japa. Morning japa is the best japa. जैसे जैसे दिन बीतता जाएगा जपा करना कठिन होता जाता है। जैसे जितने लोग जो, जो जिम जाते हैं ना, सुबह सुबह जिम हुआ है तो हुआ है, बाकी दिन में भैया जिम तो फिर कहाँ होता है, कभी हो पाया तो कभी नहीं हो पाया, कभी हुआ तो आधा पौना हुआ, this that. तो इसीलिए अगर व्यायाम करना होता है तो सुबह सुबह करना होता है, राइट। उसी प्रकार से अगर हम चाहते हैं कि हम ये जो हमारी व्यायामशाला है जिसमें कि हमारे मसल्स बने, तो मसल्स हैं उत्साहपूर्वक भगवान श्री कृष्ण का नाम लेना। That's very very important. तो जो नाम में अपनी जान देगा, नाम प्रभु पलट क्या देंगे उसको? जान। अरे मेरी जान, तूने दी अपनी जान जप करते हुए, ये ले और ले जान। जैसे हमारे वसुधा प्रभु हैं, सिक्सटी फोर राउंड्स करते हैं, बहुत जानदार है, बाहर से बहुत दुबले पतले नजर आते हैं, लेकिन अंदर बहुत जान है इस भक्त के अंदर। हाँ, इस भक्त में जान है। अच्छा, और युद्ध में क्या होता है? युद्ध के अंदर होता है strategy building. Strategy building, strategy भी तो होती है, राइट। स्ट्रैटेजी बिल्डिंग क्या है? स्ट्रैटेजी बिल्डिंग है रेगुलर गाइडेंस ऑफ डिवोटीज। भक्तों की गाइडेंस मिलती रहती है तो हम वास्तव में इस युद्ध को लड़ पाते हैं, क्योंकि युद्ध में कब कहां से क्या अटैक होगा कुछ नहीं पता। इसीलिए उस वक्त जो गाइडेंस मिलती है हमें डिवोटी से, प्रभु आप जो वहां कर रहे हो ना, इस चक्कर में फंस जाओगे आप, ये मत करो। देखो अभी आप जो कर रहे हो ना, इसमें सावधान है ना, आगे जाके ऐसा ऐसा होता है, ठीक है ना। अब वो जो प्रीचिंग वहाँ फला फला जगह करने जा रहे हो ना आप, वहाँ पर ऐसा ऐसा भी कभी कोई ऐसा भी होता है, तो वहाँ थोड़ा इस बात का ध्यान रखना, ठीक है। अभी आप ना वहाँ जा रहे हो प्रीचिंग करने के लिए या यहाँ पर ये सेवा कर रहे हो, थोड़ा ध्यान रखना। देखो अभी आप गृहस्थ जीवन में जा रहे हो, गृहस्थ जीवन में कभी कभी फैमिली अटैचमेंट्स आती हैं, तो उनके प्रति थोड़ा सावधान रहना। हाँ, इस प्रकार से गाइडेंस मिलती है कि कब हमें क्या कैसे करना है। वो ट्रैवलिंग करो ना, ट्रैवलिंग के समय आप रीडिंग हियरिंग कर सकते हो। ट्रैवलिंग के समय क्या करोगे, बाहर मेट्रो के बाहर नज़ारे देख करके, वही साढ़े पुराने नज़ारे है ना। तो इसीलिए at that time you can do some reading. तो डिवोटीज़ की जो गाइडेंस है ये हमें बताती है कि स्ट्रैटेजी क्या रहनी चाहिए हमारी, कब कहाँ कैसे क्या करना है क्या नहीं करना है, ये गाइडेंस।
जब आ, किसने पूछा श्रील भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर प्रभुपाद जी से, can you make me free from maya? तो उन्होंने कहा yes, it is possible that I can make you free from maya, provided you borrow, you lend me your ears. तुमने कान मुझे दे दो बस, उसके बाद तुमको बता दूंगा कैसे माया से बचना है। तो हमें अपने कान देने पड़ते हैं वैष्णवों को, वैष्णवों की गाइडेंस होती है, then we can safeguard ourselves from maya. So strategy building comes from the guidance of devotees. Inspiration, प्रेरणा भी तो मिलनी चाहिए। माया इतनी शक्तिशाली है, हम बीच बीच में हार भी जाते हैं, हमको घाव भी लग जाते हैं, ओह, तो हमको प्रेरणा चाहिए कि हम लड़ते रहें। ये इंस्पिरेशन क्या है? ये इंस्पिरेशन है वैष्णवों की गाथाएं, भक्तों के जीवन की गाथाएं। किस प्रकार से भगवान का फला फला भक्त था, वो माया पर किस प्रकार से विजयी हुआ, फला फला भक्त था, वो माया पर किस प्रकार विजयी हुआ। इस प्रकार की बड़ी दिक्कत वाली सिचुएशन आई थी और इस प्रकार से भक्त ने उसको सहते हुए और इस प्रकार से अंततः वो विजयी हुआ। ये स्टोरीज हम सुनते हैं भगवान के भक्तों की, तो हमें इंस्पिरेशन मिलती है कि माया का जब अटैक होगा और अटैक होने पे आपको घाव लग गए, आप थोड़े हतोत्साहित हो गए, मेरे से नहीं होने वाला, तो उस वक्त तो विजय की जो गाथाएं हमने सुनी है वह भगवान के भक्तों की, ओह that is very inspirational. आपसे कितने भक्तों ने प्रभुपाद लीलामृत पढ़ा है या पढ़ रहे हैं? Okay, wonderful. Prabhupada Lilamrita, Prabhupada Lilamrita जो है अगर कोई पढ़ता है, ऐसा व्यक्ति कभी डिप्रेशन का शिकार नहीं हो सकता, क्योंकि श्री प्रभुपाद जी ने पग पग पर जा करके माया पर विजय प्राप्त की है। श्री प्रभुपाद जी ने अपना पहला सेंटर कहाँ खोला? कहते हैं माया सबसे अधिक स्ट्रांग अमेरिका में, पहला सेंटर अमेरिका में खोलेंगे जी। अच्छा, अमेरिका में सबसे अधिक पावरफुल कहाँ है माया? न्यूयॉर्क में। अगर फिर न्यूयॉर्क में खोलेंगे अपना सेंटर। अच्छा, न्यूयॉर्क में सबसे अधिक स्ट्रांग माया कहाँ है? बाउरी स्ट्रीट। पहला सेंटर बाउरी स्ट्रीट में खोलेंगे भाई। वाह, क्या बात है भाई श्री प्रभुपाद जी में, बहुत शक्तिशाली आचार्य। तो ऐसे शक्तिशाली आचार्य और किस प्रकार से he was in the hub of maya, और माया के हब में रह करके माया के विरुद्ध युद्ध छेड़ना, सैनिक तैयार करना, my God, this is extraordinary, extraordinary. तो श्री प्रभुपाद जी की विजय की गाथाएं कि कब किसी किस प्रकार से प्रभुपाद जी जीवन में यश भी आया, he was not bewildered, failures आए, he was not bewildered. Shri Prabhupada ji की लाइफ में कितने उतार चढ़ाव आए हैं, डीवियस डिसाइपल्स आए, धोखा देने वाले लोग भी आए, he was not bewildered. उनके मंदिर किसी ने बेच दिए, he was not bewildered. सो भक्तों की जो विजय की गाथाएं हैं, माया के ऊपर जो उनकी विजय की गाथाएं हैं, ये सुन करके हमको इंस्पिरेशन मिलती है। I remember when in during my college days, when I would see कि ना, so there are so many girls as well, this that, कैसे बचें, this that, especially कोई अगर दो चार सुंदर लड़की हो तो अरे वो हो। At that time somehow uh, मुझे एक भक्त ने स्टोरी दी नामाचार्य हरिदास ठाकुर की, कि इस बार नामाचार्य हरिदास ठाकुर के पास माया खुद उनको टेस्ट करने के लिए आई और नामाचार्य हरिदास ठाकुर ने ही डिसीव्ड माया। वाह, ये स्टोरी सुनकर के इतनी इंस्पिरेशन मिली। अरे वाह, Namacharya Haridas Thakur, he was victorious over Maya, yes I can also do it, मैं भी कर सकता हूं। तो ये इंस्पिरेशन मिलती है जब हम भक्तों की विजय गाथाएं सुनते हैं, बहुत ज़रूरी है। इनफैक्ट आप देखेंगे कि ना भगवान की लीलाओं से कनेक्शन बने या ना बने, लेकिन भगवान के भक्तों की जो कथाएं हैं ना, ये ज़्यादा कनेक्टिंग है, क्योंकि हम कनेक्ट करवाते हैं, हाँ ये तो हमारे साथ, मेरे साथ भी हो रहा है। अब भगवान कृष्ण ने गिरिराज गोवर्धन उठा लिया अपने पिंकी फिंगर लेफ्ट हैंड की छोटी उंगली पे, कहते यार ये काम मैं नहीं करता भाई, ये तो बहुत ज़्यादा है। लेकिन भक्तों की जो लीलाएं हैं इनमें ज़्यादा हम कनेक्ट कर पाते हैं, because उनके अंदर एक स्ट्रगल भी है, एक संघर्ष है, उसमें प्रार्थनाएं हैं, उसमें साधना भी है। हाँ, इसलिए श्री जीव गोस्वामी बता रहे हैं षट संदर्भों के अंदर कि हमें भक्तों की गाथाएं पढ़नी चाहिए, because we connect more to the leelas of the devotees करना चाहिए। तो इसलिए इंस्पिरेशन क्या है इस युद्ध के अंदर, माया के साथ हमारा जो युद्ध है इसमें इंस्पिरेशन है भक्तों की विजय गाथाएं। टॉनिक, टॉनिक भी चाहिए, कमजोरी आ जाती है जी, क्या करें, एड्रेनलिन कैसे लगाएं। तो जो एड्रेनलिन है, जो टॉनिक है, वो है भक्ति रसायन। भक्ति रसायन क्या है? हरि की कथाएं। हरि कथा सुनने से हमको शक्ति मिलती है, भक्ति रसायन। एक बार किसी ने बोला श्रील प्रभुपाद, श्रील प्रभुपाद वो बोला कि आपने तो केमिस्ट्री में आपकी ग्रेजुएशन है, तो आप कुछ ऐसा केमिकल फॉर्मूला निकालें जिसे पी करके हमें ताकत आ जाए, माया के खिलाफ हम लड़ सकें, हम भक्ति में बड़े स्टेबल हो जाएं। कुछ टॉनिक ऐसा है आपके पास? श्री प्रभुपाद ने कहा हमारे पास टॉनिक का फॉर्मूला तो है, और फॉर्मूले में चार इंग्रेडिएंट्स हैं, त्रिनादपि सुनीचेना, तरोरपि सहिष्णुना, अमानिना, मान देना। ये है, ये चार केमिकल उसके इंग्रेडिएंट्स हैं। अगर किसी के पास ये चार हैं, इनको मिला करके एक ऐसा टॉनिक बनेगा, person will become very powerful. तृणादपि सुनीचेना, तृण के समान विनम्र भाव रखना, तरोरपि सहिष्णुना, वृक्ष समान सहनशील होना, अमानिना, मान सम्मान की इच्छा ना रखना, मान देना, सबको मान सम्मान देना। अगर किसी के पास ये चार हैं फिर तो उसके पास टॉनिक है। तो ये टॉनिक जो है इन चार इंग्रेडिएंट्स में भी है, और साथ ही ये टॉनिक आता है हरि कथा के रूप में। जब हम हरि कथा सुनते हैं तो हरि कथा सुनकर के हमको ताकत मिलती है। और आप देखिए कई ऐसे डिवोटीज हैं, वो और कुछ मिस करें या ना करें, लेकिन एक चीज़ कहीं मिस नहीं करते, Shrimad Bhagavatam class. Shrimad Bhagavatam class, Shrimad Bhagavatam class में बहुत शक्ति है। श्रीमद् भागवतम पढ़ने में भी आपको बहुत शक्ति मिलेगी, इसके बारे में श्रवण करके भी, इससे श्रवण करके आपको बहुत शक्ति मिलती है।
इसलिए जितने समझदार भक्त हैं, जो लंबी रेस के घोड़े वाले भक्त हैं, वो कहते हैं एक चीज़ तो भाई लाइफ में नहीं हिलने की, और वो है हरि कथा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। पूरे मॉर्निंग प्रोग्राम में जपा एंड हरि कथा मोस्ट इंपॉर्टेंट। इसलिए अगर वो मंगल आरती नहीं भी आ पाता, हम कहते हैं ओके कल come for japa, come for japa, at least उसके लिए आओ। और कुछ हो ना चाहे ना हो, लेकिन हाँ हरि कथा में ज़रूर आए, because ये टॉनिक है, ये ये टॉनिक है। अच्छा, युद्ध लड़ते हुए और क्या चीज़ होती है? युद्ध लड़ते हुए घाव भी लगते हैं, राइट? ऐसा कौन सा युद्ध होगा जिसमें हमें कोई घाव ना लगे जी? तो जब डिवोटी माया से युद्ध लड़ रहा होता है तो घाव भी लगते हैं। ये घाव किस वजह से हैं? ये घाव रिप्रेजेंट करते हैं misuse of our free will. हमारी स्वतंत्रता का मिसयूज जो है वो हमें घाव देता है। भगवान ने चॉइसेस दिए ना हमें, कभी कभी चॉइसेस का मिसयूज भी हो जाता है, हालांकि हम नहीं चाहते ऐसा करना, लेकिन कभी कभी ऐसा हो जाता है। जैसे प्रभुपाद जी के बाद इस समय एक भक्त था, उसने बोला Srila Prabhupada, you know sometimes I fall in maya. Prabhupada ने कहा no, you are always in maya, sometimes you fall in Krishna. ऐसा नहीं तुम हमेशा कृष्ण भक्ति में हो, कभी कभी माया में गिर जाते हो। ना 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 ना, you are always in maya, कभी कभी तुम कृष्ण की ओर मुड़ते हो बेटा। इसीलिए सो that ways हमारा जो मिसयूज ऑफ फ्री will है। एक बार भक्त ने ये पूछा श्रील प्रभुपाद जी से, क्या कोई ऐसी भी चीज़ है कि भगवान जो नहीं जानते? भगवान तो सब कुछ जानते हैं। प्रभुपाद ने कहा एक चीज़ है जो भगवान नहीं जानते, और वो ये है कि बद्ध जीव अपनी फ्री will का मिसयूज कब कैसे करेगा ये नहीं जानते। फिर वो मिसयूज कर लेता है, फिर भगवान अपना प्लान चेंज करते हैं, ओके चलो प्लान अब री रूट करते हैं। जैसा अगर हम जा रहे होते हैं ना, यहाँ से हमें जाना है, अब, अब हमको जीपीएस ने बताया यहाँ से सीधा सीधा जाना, आप लेफ्ट हो गए, तो फिर जीपीएस क्या करता है, फिर अपना दोबारा रूट तैयार करता है, कहते हैं ओहो अब पहले आप आधे घंटे में पहुँचे, अब आप फोर्टी फाइव मिनट्स में पहुँचेंगे अब आप। लेकिन फिर जो उसने रूट बताया हुआ था जीपीएस ने, फिर हम फिर कहीं टेढ़े मेढ़े मुड़ गए, फिर कहता है ओहो भाई साहब अरे फिर आपने रास्ता अलग लिया, फिर वो जीपीएस अपना वो री रूट करता है और फिर वो नया रास्ता दिखाता है कैसे पहुँचना है, लेकिन पैंतालीस मिनट के बजाय वो आप एक घंटे में पहुँचेंगे। सो that phase बार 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 री रूट करना पड़ता है, क्योंकि हम कहना नहीं मानते, हम वो कर बैठते हैं जो हमें नहीं करना चाहिए, और जो करना चाहिए हम नहीं करते। ऐसे में फिर हमको री रूटिंग करनी पड़ती है, फिर फिर री रूटिंग में फिर पहुंच तो जाते हैं लेकिन फिर समय ज़्यादा लगता है। तो अपनी फ्री will का मिसयूज जितना ज़्यादा करेंगे उतना ज़्यादा भगवान के धाम पहुंचने में दिक्कत जाएगी, टाइम लगेगा जी, लंबा समय बीतेगा। पहुंचेंगे क्योंकि भक्ति ऐसी है, पहुंचाएगी भगवान के धाम तो पहुंचाएगी, शक्तिशाली है भगवान की भक्ति, पहुंचाएगी, लेकिन फिर समय ज़्यादा लगेगा जी, क्योंकि बीच में अफड़ी तफड़ी बाजी टपोरी गिरी ये सब भी थोड़ा बीच में कर लिया, हमें पसंद है ना, क्या करें साहब, हमारी लाइकिंग है इन सब टपोरी गिरी के पीछे, तो फिर समय ज़्यादा लगेगा जी। फिर री रूटिंग होती रहती है ना, फिर ठीक है जी हाँ भोग के आओ, फिर ठीक है थोड़ा स्वर्ग घूम के आ जाओ, फिर थोड़ा चलो फिर अगला जन्म थोड़ा यहाँ वहाँ पैदा हो जाएंगे, फिर फिर ये री रूट होते होते भाई बहुत टाइम लग जाएगा।
तो वुंड्स हैं misuse of our free will, हमारी स्वेच्छा का गलत इस्तेमाल करना, वो है घाव। उसकी वजह से घाव आते हैं माया के साथ लड़ते लड़ते। अच्छा, घाव आ जाते हैं तो घाव के बाद फिर आ, कोई आ, कोई मलहम नहीं है क्या? मलहम भी तो होना चाहिए, जैसे घाव के ऊपर लगाएं तो फिर फिर वो फिर वो ठीक हो जाए। तो घाव के ऊपर जो मलहम है वो है the encouraging words of devotees, भगवान के भक्तों के प्रोत्साहित करने वाले शब्द। उनको ऑइंटमेंट लग जाता है तो घाव ठीक हो जाता है। कहते कोई बात नहीं प्रभु, इस बार हो गया, अगली बार ध्यान रखना, कोई बात नहीं, अगली बार मैं आपको फ़ोन करके उठा दिया करूँगा, मैं जानता हूँ नींद अच्छी आती है आपको, मैं अगली बार आपको उठा दिया करूँगा, don't worry, it's okay, it's okay, कोई बात नहीं। मैं भी जब नया नया था ना, मेरे को बहुत नींद आती थी, धीरे धीरे करके आपकी नींद ठीक हो जाएगी, कोई बात नहीं। मैं तो बहुत सोया करता था, मैं तो जय राधा माधव जो वो शुरू होता है मैं तब सो जाया करता था। अब तो फिर मैं आधे घंटा जीवित रहता हूँ क्लास से, फिर जाके सोता हूँ। तो that means I am also improving, you also improve, no problem, no problem, it's okay, it's okay, no problem, it's okay. Encouraging words of devotees, they are the ointment. कि हाँ जी घाव लगा था, गलत इस्तेमाल हो गया था, भटक गए थे थोड़ा, हम कहते कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, it's okay, थोड़ा भटका होता है शुरू शुरू में ना, फिर अभी सेट हो जाएगा। भक्ति है ना, पहले अनिष्ठा भक्ति होती है, फिर निष्ठा भक्ति होती है। पहले हम निष्ठावान नहीं होते भक्ति में, बाद में निष्ठावान हो जाते हैं। अरे रजोगुण थोड़ा कम होगा ना, स्टेबिलिटी आ जाती है, it's okay. भक्ति से सतोगुण बढ़ेगा, बाद में फिर सतोगुण के परे दिव्य, don't worry, it's okay. Encouraging words of devotees. जैसे एक भक्त गया श्री प्रभुपाद जी के पास, श्री प्रभुपाद मैं आपको अपना थोड़ा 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 हिस्ट्री बताना चाहता हूँ मैं। कहता हाँ बताओ। मैं भक्ति में आने से पहले ना श्री प्रभुपाद मैं जेल में था। प्रभुपाद ने कहा it's okay, Krishna का जन्म तो जेल में हुआ था, it's okay, कोई बात नहीं, नो प्रॉब्लम। क्यों जेल क्यों जाना पड़ा तुमको, वैसे क्या काम किया था ऐसा? कहता वो मैं ड्रग्स में डील करता था ना, इसलिए मेरे को जाना पड़ा। कहता प्रभुपाद ने कहा मैं भी ड्रग्स में डील करता था, I have Prayag pharmacy में दवाइयाँ बनाता था ना, I was dealing in drugs, it's okay, no problem. अब ऐसे प्रभुपाद जी ड्रग्स स्मगलिंग करते थे, used to make medicines. बड़ी एनकरेजिंग वर्ड्स हैं श्री प्रभुपाद जी के, एनकरेजिंग वर्ड्स हैं। लाइक प्रभुपाद जी के एक डिसाइपल ने प्रभुपाद जी का मंदिर बेच दिया किसी को। कहा Srila Prabhupada that disciple of yours he sold the temple to somebody, ताकि वहां होटल बना दे उसका मंदिर का। प्रभुपाद ने कहा that rascal he sold my temple. कहता हाँ श्री प्रभुपाद उसने मंदिर बेच दिया आपका। कहते हो what a rascal he is, but you know what, I still love that rascal. और प्रभुपाद ने उसको लेटर भी लिख के भेजा है that you are a rascal but still I love you. So ये डिवोटी के लिए बहुत एनकरेजिंग है कि अरे मतलब मैंने बदमाशी की, उसके बाद भी गुरु कह रहे हैं I still I love you.
So encouraging words of devotees, they are the ointments. हाँ, ये ऑइंटमेंट है, इसको लगाते हैं तो घाव ठीक हो जाते हैं। और युद्ध में क्या होता है, जैसे माया और भक्त का युद्ध चल रहा है, युद्ध के अंदर तो कॉन्स्पिरेसीज भी होती हैं, षड्यंत्र भी होते हैं। ये षड्यंत्र किसके हैं? माया के। माया षड्यंत्र रचती है, कब किसको कहाँ फंसाना है माया जानती है, क्योंकि माया को सबकी कमजोरियां बताएं। कहते हैं इसको वो बहुत पसंद है, आ, वहीं फंसाऊंगी इसको, हम्म, इसको यश बहुत पसंद है, इसको वहाँ फंसाऊंगी, इसकी सारी इच्छा यश में फंसा डाल दूंगी, भक्ति की इच्छा बचेगी नहीं इसके अंदर। हम्म, इसको अपोजिट जेंडर बहुत पसंद है, हाँ हाँ हाँ, अभी देख तेरे को विदेश भेजती हूँ, फिर तेरे को देख मैं हाँ घुमाती हूँ अच्छे से, देख <laughs> बहुत मज़ा आएगा। <laughs> कॉन्स्पिरेसीज ऑफ माया। इस संदर्भ में बड़ी अच्छी एक इंटरेस्टिंग स्टोरी आती है। एक बार एक बिजनेसमैन था, और बिजनेसमैन के बाहर ना एक पार्क था, वहाँ बच्चे क्रिकेट खेला करते थे। अब बिजनेसमैन को बिल्कुल पसंद नहीं था ये बच्चे यहाँ क्रिकेट खेलने क्यों आए थे, बिल्कुल पसंद नहीं था उसको। लेकिन ऐसे डायरेक्टली कैसे बोल दे पार्क छोड़ के छोड़ के चले जाओ तुम लोग। तो इसने एक स्ट्रैटेजी बनाई, कॉन्स्पिरेसी। इसने क्या किया, मैच को देखना शुरू कर दिया। जब भी चौका लगे, ये कोई कहा आउट हो जाओ, आ, ये सब करना शुरू कर दिया। बच्चे कहते देखे यार हमें आज तक कभी ऑडियंस मिली नहीं, इतनी बड़ी ऑडियंस मिल गई हमको। तो इसने कहा कि ना तुम लोग इतने अच्छे से क्रिकेट खेलते हो, मुझे इतना अच्छा लगता है कि तुम लोग क्रिकेट खेलते हो, आज से मैंने तय किया तुम सबको मैं पचास पचास रुपये दिया करूँगा हर एक को। भाई ये तुमने दिल जीत लिया यार, इतना बढ़िया क्रिकेट खेलते हो तुम लोग, ऐसे पिच विच तैयार किए तुम लोगों ने, वाह बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। अब हुआ क्या, इसने दो तीन दिन बाद चालीस रुपये देने शुरू कर दिए। कहता है मेरा बिजनेस थोड़ा लॉस चल रहा है आजकल, तो चालीस रुपये दूंगा आप लोगों को। फिर पच्चीस रुपये दे दिए, फिर दस रुपये कर दिए, फिर पाँच रुपये कर दिए। कहता है बिजनेस, बिजनेस मेरा बिजनेस बहुत ख़राब चल रहा है ना आजकल, ये लोग पाँच पाँच रुपये ले लो आप लोग, पाँच पाँच। अब जैसे जैसे पैसे कम हो रहे थे ना, बच्चों को ख़राब लग रहा था, पैसे कम कर रहे थे यार, पैसे कम कर रहे थे यार। फाइनली उसने कहा देखो बिजनेस मेरा एकदम अब मैं बैंक्रप्सी के एकदम उस पर लेवल पे आ चुका हूँ, तो ना अब ये दो दो रुपये तुम लोग पकड़ लो, लेकिन तुम लोग यहाँ खेलते रहो प्लीज़, ठीक है ना, ये दो दो रुपये ले लो तुम लोग। कहता अबे भिखारी समझ कर खाए अबे, ए विकेट निकाल यहाँ से, चलो ए। ये लोग पार्क छोड़कर ही चले गए। अच्छा ये लोग किस लिए आए थे? क्रिकेट खेलने आए थे, पैसा कमाने आए थे ये लोग? ये तो क्रिकेट खेलने आए थे, तो पैसा कमाने आए नहीं थे ये तो। <laughs> लेकिन बिजनेसमैन ने क्या किया, एक ट्रिक खेली इन लोगों के साथ, पैसा भी जोड़ दिया साथ में। तो बीच में क्या चल रहा था, क्रिकेट भी चल रहा था, पैसा भी चल रहा था, क्रिकेट भी चल रहा था, पैसा भी चल रहा था, लेकिन थोड़ा ना, लेकिन इस दौरान में क्या हुआ, क्रिकेट खेलते खेलते और पैसा कमाते कमाते मन क्रिकेट खेलने से हट गया और पैसे कमाने पे आ गया।
और धीरे धीरे पैसा जब कम होना शुरू हुआ तो हिलना शुरू हो गया व्यक्ति। और फिर फिर ये सारे सामने कहा अरे विकेटें निकालो चले हम यहाँ से। लेकिन ये तो क्रिकेट खेलने आए थे, तो पैसा कमाने आए नहीं थे। और शुरू शुरू में तो इनको कुछ नहीं मिल रहा था, जीरो। ये तो पचास रुपये आने शुरू हुए, फिर चालीस हुए, पच्चीस हुए, दस, पाँच, छोड़ दिया जी, क्रिकेट खेलना ही छोड़ दिया वहां पर। इस तरह से भक्त जो है जब नया नया आता है तो भक्ति करने के लिए आया होता, भक्ति करने के लिए आया। That's it. वो तो कोई कोई सर्टिफिकेट करने करने पावर पोस्ट पोजीशन मठाधीश बनने के लिए नहीं आया, कोई तारीफें इकट्ठी करने नहीं आया वो, इसलिए आया था क्या? नहीं, कहते नहीं। शुरू शुरू में क्या इच्छा थी आपकी? कहते ये हम भक्ति करेंगे, हम भी हरि बोल हरि बोल करेंगे, ए हरि बोल, चलो प्रसाद पाए, यही इसलिए आए थे ना? हाँ इसलिए तो आए थे। बीच में ना कुछ और भी होना शुरू होता है। बहुत ही स्पेशल है ये, आज से इनको हम ये बनाते हैं, आज से इनको वो बनाते हैं, जब से ये आए हैं बस क्रांति सी आ गई है। अरे अच्छा, तो उन प्रशंसाओं में, उस यश में, उस प्रसिद्धि में अब मन उसमें शिफ्ट हो गया। पहले मन भक्ति में ही था और भक्ति करने के लिए तो आया था। iskcon में किस लिए आते हैं? भक्तों को समाज में क्यों आते हैं? भक्ति करने के लिए। लेकिन धीरे धीरे मन जो है किसी और चीज़ में आ गया, क्योंकि दोनों साथ साथ चल रहे थे, अब साथ साथ चल रहे थे। और जैसे ये चीज़ कम होनी शुरू हुई, गुड फील थोड़ी कम होनी शुरू हुई, ये होते होते व्यक्ति जो है भक्ति छोड़ देगा, जा रहे हैं हम, देख लिया हमने, स्यापे हैं यहां पर भी, चला जी माया जाती, चलो गया, <laughs> घुमा दिया इसको मैंने। माया ऐसे घुमाती है। तो जो भक्त है उसकी परीक्षा माया लेगी। ऐसा कभी नहीं सोचना कि अब तो हम भक्त बन गए, अब माया, अब माया क्या, <laughs> ये भी माया है, यही माया है। अब अब गाय की माया भैया, अब तो हमारे कृष्णा कर रहा हूँ मैं, देखो धोती कुर्ता ले लिया मैंने, तो माया के देखी कि धोती कुर्ते वाले तो छोड़ देंगी अब अब तो अब तो नाउ नेक्स्ट लेवल, अब माया के खेलों का अब नेक्स्ट लेवल होता है। जैसे गेम होती है ना, वीडियो गेम खेलते हैं ना, कहते अच्छा मतलब गेम खेल रहा था और नेक्स्ट लेवल बढ़ाओ जी, और बढ़िया, अब हमारी दीक्षा करा दो आप, हमें दीक्षा हो जाएगी ना हमारी, तो दीक्षित भक्त बन जाए हम। माया कहती अच्छा तुम्हारी दीक्षा लेने का बड़ा मन कर रहा तुम्हारा? कहते हाँ, कोई बात नहीं, ये इसका लेवल बढ़ा जरा, लेवल बढ़ाते जरा इसका, हाँ माया का नेक्स्ट लेवल। हमारी ब्राह्मण दीक्षा करा दो, हमारे हम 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 भी जनेऊ पहनेंगे, हम हम भी दिखाएंगे, हम भी हम भी ब्राह्मण हैं। अच्छा माया कहती अच्छा ब्राह्मण दीक्षा लेने का मन करा तेरा? हाँ, अरे नहीं तो मैं मैं बहुत सीरियस हो रहा हूँ भक्ति में, अब मैं मैं अब गायत्री दीक्षा भी ले लूँगा अब। अच्छा नेक्स्ट लेवल। बेसिकली हर टाइम जब हम दीक्षा के लिए अपना नाम प्रपोज करते हैं, हम माया को बोल रहे हैं माया मैं नेक्स्ट लेवल के लिए तैयार हूँ, मेरी आप बढ़िया वाली परीक्षा ले सकती हो आप, और मैं पिटने के लिए भी तैयार हूँ।
Are we ready? तो इससे जितने दीक्षा के लिए बड़े उत्साही होते हैं, basically they are declaring war against Maya कि माया अब मैं चाहता हूँ आप मेरा और वाली परीक्षा लो, मेरा बुद्धि घुमाने की आप बढ़िया वाले प्लान बनाओ, आप कुछ कुछ ढंग वाला प्लान हो एकदम ना, जिसमें मैं पिटू ही पिटूँ, तो ऐसा हो तो आप प्लीज़ you try. और जो संन्यास के लिए अप्लाई कर रहा है, माया फुल गियर, चलो जी फुल गियर फुल रेस में अब परीक्षा लेगी अब। तो इससे दुनिया में विरले होते हैं जो कि संन्यास के लेवल पहुंचे, तो उससे पहले पहले माया जो है अपने सारे खेल खेल लेती है। इसलिए प्रभुपाद जी बताया करते थे, if somebody stays in Krishna consciousness, feel astonished. If somebody leaves Krishna consciousness, do not feel astonished. अगर कोई भक्ति छोड़ दे हैरान मत होना, अगर कोई भक्ति में टिक जाए हैरान होना। कहता है टिक गया ये, ओ ये माया की हॉकी झेल गया, ये माया की गोल्फ स्टिक झेल गया तो इतने सालों साल, अरे इसलिए भक्ति में कोई टिक जाए ये हैरानी की बात है। अगर वो भक्ति छोड़ के चला जाए, अरे जा रहे हैं हम, अरे तो हमें वीआईपी कार्ड नहीं दिया तुम लोगों जन्माष्टमी में, जा रहे हैं हम यहाँ से, आए भाई, आए भाई, do not feel astonished, हैरान मत होना। अगर कोई भक्ति छोड़ के जाए हैरान मत होना, जो टिक जाए हैरान होना। अरे तो सारे राउंड क्लियर कर गया भाई, ओ काफी राउंड क्लियर कर गया भाई साहब। तो तो that is माया की जो कॉन्स्पिरेसीज हैं ये तो चलेंगे जी, यस। सो माया कब किसको कहाँ कैसे फंसाएगी कुछ नहीं पता, कुछ नहीं पता। उसकी इंटेलिजेंस हमसे हजारों गुना अच्छी है। तो कोई सोचे मैं अपनी बुद्धि के दम पे माया को हरा दूंगा, अबे तेरा पेंटियम वन प्रोसेसर है, उसका पेंटियम हंड्रेड प्रोसेसर है। कहाँ कब कैसे कब चाल होगी माया की कुछ नहीं पता। सो अपनी इंटेलिजेंस के दम पे भी हम माया को नहीं जीत सकते। कितने बुद्धिमान लोग मैं जानता हूँ, मेरे को बीस साल हो गए iskcon में, मैंने इतने बुद्धिजीवी लोग देखे हैं, ओह my God, intellect में ऐसा लगता था शायद ये इंटेलेक्ट के बने हुए हैं, ये हड्डी मांस के नहीं बने, they are made up of intelligence. इतने बुद्धिमान लोग, सुपर टैलेंटेड लोग, करिज्मेटिक, जब चले तो स्पॉटलाइट उनके साथ चले, ऐसे वैसे। माया ने इनको भी घुमा दिया, किसी को भी घुमा सकती है माया, किसी को भी। और ये बात कर रहा हूं तब जो कि को भक्त बन चुका बन चुका हूं। ये मायावादी, छायावादी, कायावादी, उग्रवादी जो संसार में घूम रहे हैं, जो निराकारवादी संसार, ये देवी देवताओं के पास, इनको तो हम काउंट ही नहीं करते, ये काउंट ही नहीं करते। माया कहती है इनकी क्या परीक्षा लूंगी, ये तो मेरी गोद में बैठे हुए हैं, इनके निकलने की इच्छा भी नहीं है उनको, तो वहीं पे खेल खेल अपने कबड्डी कबड्डी स्टापू वगैरह वहीं खेल रहे हैं वो लोग, लूडो फूडो वही खेल रहे, कैरम वैरम, कहते इनकी क्या परेशानी, तो मेरी गोद में समाये हुए हैं। And they also philosophize how to be here, philosophy है उनकी अच्छी अच्छी, भाई कैसे यहीं पे रहना है, वहां नहीं आना, हाँ। तो इनकी क्या परीक्षा लूंगी, तो इनको तो हम काउंट ही नहीं कर रहे। जो हरि की भक्ति करके अब माया के चंगुल से बाहर निकलने का प्रयास करें, हम इनको लेके चलेंगे, क्योंकि इनकी परीक्षा माया लेती है, इनकी परीक्षा लेती है माया।
ओके, तो ऐसा भी होता है जब युद्ध होता है तो माया किसी किसी को फंसा भी तो लेती है। अब उसके चंगुल से निकला कैसे जाए? तो उसके चंगुल से निकलने का जो तरीका है वो है हरि कृपा, वैष्णव कृपा। जैसे यहाँ पर भी आ रहा है, हालांकि कमल कांप गया, लेकिन ब्रह्मा जी भगवान श्री कृष्ण की कृपा के कारण इस डिस्टर्ब सिचुएशन में भी डिस्टर्ब नहीं हुए, क्योंकि उनके ऊपर कृपा थी, कृपा थी। एक समय एक भक्त ने पूछा श्रील प्रभुपाद जी से, श्रील प्रभुपाद मेरे अंदर बहुत काम वासनाएं हैं, मैं इनसे मुक्त कैसे होऊंगा? प्रभुपाद जी ने कहा यह असंभव है। और प्रभुपाद जी वहां से उठे और चल दिए। अभी भक्त सोच रहे हैं मतलब काम वासनाओं से मुक्ति है ही नहीं। अब उसने सोचा कि ना मैं अगले दिन फिर से सवाल पूछूंगा, लेकिन ना शब्दों को थोड़ा आगे पीछे करूंगा, नए शब्दों में पूछूंगा तो शायद कोई सोल्यूशन निकल आए। तो उसने बोला श्रील प्रभुपाद कभी कभी हमारे अंदर का जानवर जग जाता है और वो जानवर हमसे वो काम करा देता है जो कि हम नहीं करना चाहते। इस जानवर पे के ऊपर हम कैसे विजय प्राप्त करें? प्रभुपाद जी ने कहा ये असंभव है। प्रभुपाद जी वहां से उठ के फिर चले गए। अरे लो जी, मैंने सवाल को दूसरी तरह से पूछा तो भी सेम जवाब। अब भक्त ने कहा बस तीसरी बार एक और बार मैं ट्राई करूंगा, इस बार भी अगर असंभव बोल देना मैं टूट जाऊंगा यार, मैं मतलब संसार की वासनाओं से मुक्ति है ही नहीं। तो तीसरी बार उसने फिर से ट्राई किया। इसका श्रील प्रभुपाद हमारे अंदर ये जो राक्षस बैठा हुआ है जो हमसे क्या क्या काम कराता है, पछतावा भी होता है, फिर भी हम करते हैं, ये कब निकल पाएंगे हमें सबसे? प्रभुपाद जी ने कहा ये असंभव है। और प्रभुपाद जी वहां से उठ के चल दिए। अब ये भक्त टूट गया एकदम, आप बैठ ही गया, ये ये असंभव है। लेकिन प्रभुपाद जी फिर मुड़े और प्रभुपाद जी ने अपना केन उठा के बोला गोविंद इच्छा। क्या? गोविंद इच्छा। माया से मुक्ति का सिर्फ एक ही तरीका है, वो है गोविंद इच्छा। अगर गोविंद बोल देंगे माया छोड़ दे इसको, तो माया बड़ी आज्ञाकारी सेविका है। वो कहते जी मालिक जैसा आप बोलें। तो बहुत तपस्या साधना कर रहा है, बहुत त्याग किया उसने मेरी सेवा में, बहुत सेवा की उसने, मेरा बहुत नाम जप किया उसने, छोड़ दे उसको, छोड़ दे जी जैसी आपकी आज्ञा, तो माया छोड़ देगी। अदरवाइज कोई सोचे मैं माया को ऐसे हरा दूंगा वैसे हरा दूंगा, ना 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 ना। जब भगवान श्री कृष्ण हमसे प्रसन्न होते हैं, क्योंकि हम भक्ति कर रहे हैं, नवधा भक्ति, हम जब भक्ति करते हैं, भक्ति करके जब भगवान प्रसन्न हो जाते हैं, भगवान के प्रसन्न होने पर फिर भगवान आगे रहते हैं माया को, इसको छोड़ दे, तब माया छोड़ती है। जैसा आप किसी घर में जाओ ना, डोबरमैन कुत्ता आपके ऊपर पड़ जाए, और अपने कुत्ते कहेंगे हट जा कुत्ते, हट जा कुत्ते कमीने, हट जा, हट, हटता क्यों नहीं, हटता क्यों नहीं है कुत्ते। कुत्ते को बोलने से हट जाए तो कुत्ता हट जाएगा। क्या करना पड़ता है? मालिक को पुकारना पड़ता है। क्या चोपड़ा साहब ये कुत्ते को हटाइए आप, चोपड़ा साहब, कपूर साहब, गोंसाल्विस साहब, देखिए जहां कहीं भी है देखिए। तो जब मालिक आएगा, मालिक बोलेगा Tommy get down, get down, तो कुत्ता नीचे उतरने वाला है। अदरवाइज तो कुत्ता, ऐसी माया है। माया बोले माया तू हट जा, माया तू हट जा, माया तू हटती क्यों नहीं है, माया तू हटती क्यों नहीं है? कहता ना ये तुम्हारी सेवा है। संसारी लोगों को बोलना अरे कृष्ण भक्ति मत आओ यार, क्या रखा है भक्ति वगैरह, it's so boring, it's so boring, bhakti is so boring, come on, ये दुनिया देखो कितनी कलरफुल है, you can have so much fun man, come on, go and have fun, don't come to devotion to Krishna, Krishna is boring, Maya is interesting, come on, yes. So संसारी लोगों को माया घुमा के रखती है, don't come to Krishna. और जब कोई भक्ति में आया था, कहते हाँ भक्ति करना बिल्कुल, कल करना, आज नहीं, कल। हमारे युग का नाम क्या है? कल युग। तो भक्ति कब करनी है फिर? कल, आज नहीं, आज मजा, कल भक्ति। मैं मना थोड़ी कर रही हूं, अच्छी बात है करनी चाहिए, लेकिन कल करना, ठीक है, आज मजा करो, ये कल भक्ति, फिर कल आ जाएगा, कल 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 हम करेंगे ना। एक बार बच्चे वगैरह ब्याह ले हम लोग, एक बार ये घर की किश्तें सब चुक जाएंगी, फिर भक्ति भक्ति है, भक्ति भक्ति करेंगे और क्या, बस थोड़े समय की बात है। कल कल भक्ति जरूर करनी चाहिए। हम तो खुद ही कहते हैं भाई भक्तियां करो, बहुत अच्छी बात है, लेकिन आज नहीं, कल। एक बार सब सेटल हो जाएगा ना, फिर सारे फरिश्ते आकाश में आएंगे, कहेंगे आओ भक्तियां करें, आओ, ये ऐसा होगा, ठीक है ना, आज नहीं करनी। तो इस प्रकार से माया जो है भ्रमित करके रखती है संसार में। लेकिन इस सबसे निकलने का तरीका क्या है? निकलने का तरीका है वास्तव में कृष्ण की कृपा। कृष्ण की कृपा प्राप्त होती है जब हम हरि भक्ति में लगते हैं, कृष्ण के प्रति आकर्षण विकसित करते हैं। Like that. Krishna के प्रति आकर्षण विकसित करना ही तरीका है माया से बचने का। जब किसी ने बोला श्रील प्रभुपाद जी को, Srila Prabhupada Maya is very strong, तो प्रभुपाद ने कहा no, not that Maya is very strong, your love for Krishna is weak. हमारा कृष्ण के प्रति आकर्षण वीक है असल में, इसीलिए माया स्ट्रांग दिखती है। Otherwise attraction for Krishna is very strong, Maya तो नजर भी नहीं आती असल में।
Naturally we are driven towards Krishna. So that phase अगर इस भावना के साथ अगर हम रहेंगे then we can conquer this battle against Maya. Otherwise Maya जो है बिविल्डर करती रहेगी, उसका काम ही ये सेवा है, भगवान ने दिया उसको सेवा ये। तो हमें अपनी सेवा करनी चाहिए, माया अपनी सेवा कर रही है, दोनों अपनी अपनी सेवा में लगे हुए हैं, लाइक that. All right, नौ बच्चों के ऑलरेडी मैं यहीं पे विराम दूंगा।